गूड इवनिंग बच्चो एक 11th क्लास की बच्ची ने एक क्वेस्टन पूशा है नीटवन एप पर मैं आपको बता रहा हूँ क्वेस्टन ये है अ थ्रेड़ेड रॉड विद 12 टर्न्स पर सेंटीमेटर एंड डियमेटर 1.18 सेंटीमेटर इस मांटेड होरिजॉंटली अब दो को पहली बात तो ये देखो थ्रेड़ेड रॉड क्या होता है तो थ्रेड़ेड रॉड का मतलब है कि ये ऐसे रॉड है और उस पर ऐसे खाचे बने हुए है एक स्क्रीव देखा न एक स्क्रीव होता है नट बोल्ट समाझ लो नट बोल्ट यानते हो न तो एक जो नट होता है और छोट छोट छोटे खाचे बने होते न ऐसे ठ्रेड कर दिये गए हैं उनको использовать इसे फसा सकते है अपनि अच्छैसे खाचे इसमें बने होते हैं रोड के के उपर ऐसे फस जाता है गूम जाता है तो कुछ ऐसी ही कहानी इसमें बोल रहा है तो मैं फिर से निकाल लेता हूं जरा आपका question क्या था a threaded rod with 12 turn per centimeter तो उन्होंने ये बोला कि यहां पर जैसे मैं आपको स्क्रीन पर दिखाता हूं कि यह एक रॉड हो गई ठीक है मतलब एक नट हो गया यह और इस पर ऐसे कुछ और कलर यूज कर ले हम ठीक है यह स्वामिया शर्मा का question है यह इसने चली यह इसनोंने पूंचा कि ऐसे इस पर ऐसे खाचे बने हुए है राइट ऐसी दो बने होते हैं इनको थ्रेड बोल रहा हैं राइट अब यह फिगर पर मत जाना फिगर ऐसी बन रहा है थोड़ा सा राइट और डेटा दिया हुआ है कि इसमें जो तर्न बने हुए है यह 12 तर्न पर सैंटीमीटर है इसका मतलब यहाँ पर यह turn हो जाएंगे यानि 1 cm length में इसमें 12 turn दिये अच्छा इसके बाद यहाँ पर एक bolt है सपोज यह वाला हो गया bolt इसको वो बोल रहा है एक rod बोल रहा है यह rod हो गया और यह यहाँ पर इसके अंदर इसको insert करना है और इसके अंदर भी बैसे एक ऐसे thread बने होगे है यह bolt हो गया समझ लो यह nut हो गया यह bolt हो गया bolt को इसके उपर कसना है तो इसके उपर कसना है तो आपको इस bolt को गुमाना पड़ेगा ना इसको आपको क्या करना पड़ेगा rotate कराना पड़ेगा और rotate कराना पड़ेगा तो उसकी rotation की जो speed दी है आपने 216 rpm दिये यह जो यहाँ पर यह bolt है इसकी जो speed आपने दी है वो 216 rpm दिये round per minute दिये यह एक minute में यह 216 turn घूम सकता यह वाला bolt ठीक है तो इसको एक काम करें second में convert कर लें RPS में तो यह हो जाएगा 216 divided by 216 है ओके 216 divided by 60 कर लूँ यह हो जाएगा RPS का मतलब क्या होगा round per second ठीक है मतलब एक second में यह 216 upon 60 RPS घूमेगा ठीक है चलो इसके बाद क्या बुला अच्छा इसका diameter भी दिया है हलांकि इस diameter कोई मतलब नहीं है यह rod का diameter दिया हुआ है question में कितना दिया है 1.18 cm यह आपने diameter दिया हुआ है ठीक है अब एक मिनट यह कहां चला गया है back में जाओ मैं यह आगया ठीक है अब इसमें क्या बुला गया कि यह जो rod थी ना यह वाली rod यह horizontally mounted है ठीक है और यह जो बार है बार जिसमें threaded hole अंदर बने हुए हैं वो इसके उपर इसके उपर ले जाना है इसके उपर ऐसे ले जाना है इसके उपर गुमाती हुए ले जान तो जब गुमाती हुए ले जाएंगे तो यह इसके अंदर आ गया है 1.5 cm कितना आ गया है 1.5 cm ठीक है 1.5 cm यह आ जाता है अब 1.5 cm आ जाए अगर इसके अंदर यह जो bolt है nut के अंदर ऐसे सोचो यह bolt है वो nut के उपर इस nut के उपर 1.5 cm की distance horizontal distance cover कर ले तो कितना time लगेगा यह पूछा है ठीक है तो एक काम करते है यह इतने डेटा मैंने आपके जो question है उससे collect कर लिए अब ऐसा सोचो एक centimeter चलने में कितने turn होते है 12 turn ठीक है तो बता 1.5 cm चले तो कितने turn होंगे 1 cm में 12 turn है तो 1.5 cm के अंदर कितने turn होंगे 12 into 1.5 simple मतलब 18 turn हो जाएंगे तो यहां से एक बात clear हो गई है कि 1.5 cm बोल्ट को nut के उपर चलना है तो वो 18 turn घुमेगा तो कुल मिला के हमारा question यह हो गया कि 18 turn घुमने में वो कितना time ले रहा है यही तो question हुआ 18 turn घुमने में कितना time ले रहा है अच्छा इधर जो है चलो एक दूसा color लेता हूँ मैं इधर देखो यहां बताओ 216 by 60 rps आया इसका मतलब क्या था कि 216 by 60 turn घुमने में इस बोल्ट को 216 by 60 turn लेने में इस बोल्ट को कितना time लग रहा है एक second लग रहा है तो हम यह कह सकते है कि 216 by 60 turn में कितना time लगता है वन second अच्छा तो वन second में कितना लगेगा one second sorry one turn में कितना second time लगेगा एक मिनट यह थुआ सा गरवड हो जाता है आप बताओ चलिए मैं कितना time लेगा यह यह बन अपॉन 216 by 60 that is 60 by 216 second लेगा ठीक है मुझे कितने turn चाहिए थे 18 turn का time निकालना है तो 18 turn में time कितना लगेगा 18 into 60 divide by 216 divide कर लो 18 12 लेट चलिजाएगा ठीक है तो 12 5 जा 60 मतलब 18 turn घूमने में यह बोल्ट time लेगा 5 second ठीक है मेरे ख्याल से question यही है यही answer है आपके इसका तो समया मेरे ख्याल से यह question समझ आ गया होगा अभी भी कोई doubts रह जा है तो आप कल टेस्ट देने आएंगे उससे मैं पूछ सकते हैं मैं explain कर दूँगा ठीक है ना ओके thank you आप कर दो